Social study faculty Annu Sharma. आज हम इस चैप्टर के, यानी जो हम चैप्टर कर रहे थे जियो का इनसाइड our earth, इसकी इसकी एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। सो let's begin. सबसे पहले जो है टिक the correct option है। सबसे पहला जो है question, the scientist who study the structure of the earth are called, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जियोलॉजिस्ट कहा जाता है। दूसरा है crust is also called, crust को और क्या कहा जाता है? लिथोस्फेयर कहा जाता है। नेक्स्ट है sandstone, shale, mudstone and conglomerate are example. ये सारे किसके एग्जाम्पल है? रॉक्स के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है the rock which are form from molten magma are का जो रॉक है वो किसका फॉर्म होता है, कौन से मोल्टन मैग्मा का फॉर्म होता है, यानी कौन सा रॉक मोल्टन मैग्मा का फॉर्म होता है, तो वो कौन सा होता है? इग्निशियस रॉक होता है। फॉसिल्स आर समटाइम फाउंड, कहाँ फाइंड किए जाते हैं फॉसिल्स? सेडिमेंट्री रॉक्स में। उसके बाद कोल में भी ही मेटामॉर्फाइज्ड इनटू, जो कोल है वो किस में चेंज हो जाता है? वो ग्रेफाइट में चेंज हो जाता है। इसके बाद फिल इन the blanks है, इसमें फर्स्ट में आएगा एल्यूमिनियम। स्पेलिंग ध्यान से देख लेना, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, स्पेलिंग मेरी राइटिंग समझ में नहीं आ रहा है तो एल्यूमिनियम की स्पेलिंग बुक में भी है, वहाँ से कंफर्म कर लेना। पहले स्पेलिंग देखो, यहाँ लिखा है A L U M I N I U M, aluminium. उसके बाद दूसरे में लिखा हुआ है प्राइमरी रॉक, ठीक है, तो स्पेलिंग है P R I M A R Y, primary. इसके बाद माइलस्टोन है, यहाँ लिखा है मार्बल, एच नहीं है ये एम है, M A R B L E, marble. Fourth में आएगा सेडिमेंट्री रॉक, स्पेलिंग है S E D I M E N T A R Y, sedimentary rock, R O C K rock. Fifth में आएगा plutonic rock, P L U T O N I C, plutonic, R O C K S rock. इसके बाद नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका ट्रू फॉल्स। इसमें कहा गया कि it is, it is not possible to go deep inside the earth. क्या अर्थ की गहराइयों के बिल्कुल बीचों बीच जाना पॉसिबल है? नहीं, नहीं पॉसिबल है, क्योंकि बीच में क्या आता है, जिसका को इनर कोर होता है वहाँ वो क्या है, एक मोल्टन मैग्मा है, ज्वालामुखी भरी हुई आग है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, इसलिए हम उसके डीप में नहीं जा सकते, इसलिए मैंने लिखा है कि yes it is not possible, ठीक है। नेक्स्ट है oceanic crust is made up of, जो ओशनिक क्रस्ट है वो किससे बना है? सिलिका और एल्यूमिनियम से, ट्रू है। सॉल्ट जो है एग्जाम्पल है सेडिमेंट्री रॉक का, ये भी ट्रू है। Coal and petroleum fossil fuels हैं, ये भी सही है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो आपको दिया हुआ है क्लासीफाई करना, ये आपको खुद करना है और आपको क्लासीफाई करके ये इन तीनों बॉक्सेस में रखना है कि कौन से इग्निशियस है, कौन से सेडिमेंट्री और कौन से मेटामॉर्फिक है। नेक्स्ट है कॉलम, यहाँ पे मैंने नंबर दे दिए गए हैं। तो जो कोर है वो क्या है, बैरीस्फेयर है। ग्रेनाइट जो है वो इंट्रूसिव इग्निशियस रॉक है। फॉसिल जो है remaining of dead plants and animal है, और सॉल्ट क्या एक मिनरल है। Next distinguish between the following, ये आप खुद करोगे, आ, दिया हुआ है सारा। इसके बाद नेक्स्ट है, आ, चाहो तो ये मत करना क्योंकि आगे क्वेश्चंस में आपको ये करना है ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, what are three main type of sorry type of rock on earth. कौन सी तीन तरीके के रॉक मिलते हैं? तो तीन तरीके के कौन से रॉक मिलते हैं? इग्निशियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक। स्पेलिंग अगर यहाँ पे समझ नहीं आ रही है तो आपको बुक में दिया गया है, वहाँ से साफ साफ लिख सकते हो। हाँ, I G N E O U S igneous, sedimentary S E D I M E N T A R Y sedimentary, और metamorphic M E T A M O R P H I C metamorphic. उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू जो है उसका आंसर दे रखा है पेज नंबर टेन में, वहाँ पर आप देख लेना, जहाँ पर इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव रॉक कैसे बनते हैं उसके बारे में बताया गया है। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री जो है उसका आंसर दिया हुआ है पेज नंबर इलेवन पे, और क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर दिया हुआ है पेज नंबर थ्री पर। आपके ये जो क्वेश्चंस हैं इनके आंसर जो है वो ऊपर वाले क्वेश्चन में ये हमने लिख दिए हैं, रिपीटेड है, कुछ समहाउ रिपीटेड है, कुछ अनइम्पॉर्टेंट है, इसलिए ये हम नहीं करेंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने आपको पेज नंबर के थ्रू दिखाया है कि ये ये देखिए जो आपका जी टू है, यानी जो आपका सेकंड क्वेश्चन है जिसे मैंने जी टू कहा है। देखो यहाँ पर ये क्या है, जी है ना, जी पार्ट है, तो जी पार्ट का सेकंड क्वेश्चन का जो आंसर है वो पेज नंबर टेन जो कि जहाँ पर इग्निशियस रॉक लिखा है वहाँ पर दिया हुआ है। इस तरीके से आपको इंट्रूसिव रॉक आप समझ लो कैसे करना है इसे, intrusive rock, intrusive igneous rocks, इसके बाद आपको दीज रॉक्स नहीं लिखना है, यहाँ से लिखना है आर फॉर्म व्हेन द, यहाँ से लेकर आपको एक्सेट्रा तक लिखना है। सेम है extrusive igneous rocks are, these rocks नहीं लिखना है, आर से लेकर आपको फिर एक्सेट्रा तक लिखना है जो नेक्स्ट पेज पर है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जी थ्री का आंसर कि भाई मेटामॉर्फिक रॉक कैसे बनते हैं, तो यहाँ से यहाँ तक लिखना है आपको। Metamorphic rocks are formed when igneous and sedimentary rock change both chemically and physically due to excessive heat and pressure. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जी फोर का आंसर, व्हाट इज मिनरल, तो mineral are solid substance which occur naturally in the rock, ठीक है। आई होप आप सबको समझ में आ गया होगा। मैं सेशन एंड कर रही हूँ। Good bye, take care.